दाल भात बा पसंद, लिट्टी चोखा से बा प्यार, तू त कहे संडे मंडे हम कहीं एतवार। हार ना पसंद जीत भरल हमर खून में, हम खून से बिहारी बहे सांस में बिहार, खून से बिहारी बहे सांस में बिहार, खून से बिहारी बहे सांस में बिहार, खून से बिहारी बहे सांस में बिहार। देले गाड़ी हमनी के देम बीस से उतार। बिहार वाला माटी से हम शेर हाँक दी लाठी से, ना मानी एमे लाज कोनो खाई खाना हाथी से। हम हई मन मौजी खीस जे बढ़ई ले सलाई लेके फूंक दी जमाना एक एक काठी से। भाई बैठ संगे सतुआ पियाएम, पहले बैठे खातिर तोरा हम खटिया बिछाएम। और घरे वरे सब ठीक बावे नु, कोनो दिक्कत बा त कहिए, मुँह ना लोकाएम। चल खाना खा ले बातचीत त कइल जाई आराम से, हऊ देख खाजा गिरल गाछी से धराम से। जाता रे काम से हई गमछा ले जाए भाई, ओढ़ लिए ना त जर जइबे तू घाम से। लेके एगो सेल्फी डाल दे सटोरी पर, लिख दे तू प्राउडली जाके हैशटैग में, गमछा वाला स्वैग में, गमछा वाला स्वैग में, निकली लेके थार और पैसा भरल बैग में। हाँ, हम गाजियाबाद शिफ्ट हो चुके हैं।
क्यों?
यही रीज़न है, यहाँ का मार्केट गाज़ियाबाद में हमको इंटर्नशिप मिल रहा है, वहाँ करने के लिए तरह तरह की चीज़ें मिल रही हैं। वहाँ पे जो लोग हैं, अगर मेरे पास राजधानी है, देश का राजधानी, अभी हम बिहार के राजधानी में है ना, तो चीज़ें सीमित हो गई हैं।
हम्म।
और जब मेरे पास पूरा देश का राजधानी है तो वहाँ का कल्चर इस सब चीज़ को जान रहा है। अगर हम थोड़ा सा भी अप्रोच कर लेते हैं ना, तो हमको लगता है कि हम यहाँ से तो बेहतर यहीं के लिए करेंगे, लेकिन यहाँ रह के जितना नहीं कर पा रहे ना, उससे ज़्यादा अच्छा कर पाएंगे वहाँ।
करेंगे भोजपुरी के लिए?
बिल्कुल करेंगे, तो भोजपुरी से कोई हमको थोड़ी दिक्कत है। बिना बीज बोले एजा सबके फसल चाही, बिन मेहनत एजा सबके फल चाही, बढ़िया कल चाही, देह में बल चाही, बिन कोशिश एजा कुछ न मिल पाई। तेल बिना दिया कैसे जल पाई, रेल चक्का बिन कैसे चल पाई, मायने बा कुछ जिंदगी के, ई जिंदगी में कुछ करत भाई। अच्छा करबे त अच्छा पैबे, इह कर्मा के दस्तूर ह। यहाँ करके गलती के उ भाग जाई, ई भरम तू आपन तूर द। जे मिली उ तहर करम से मिली, जे ना मिली उ तहर करनी के ही भरनी ह। यहाँ मोह माया तत्काल जिए के असली मकसद मरनी ह। बैठ हमर साथ आके भोजपुरी सीख, ड्रिल करे सब हम छेद देनी बीट, बीट से हसल बीट पर कतल बीट पर चढ़ल बावे लइका ई ढीठ, छीट करे पूरा अपना ही मन के, प्यार मांगे दुनिया से लोभ नहीं के धन के। हम काम करी जम के, हम काम करी जम के, हम नाम करी इतना कि दुनिया में चमके। और अभी ये से नाम पूरा जिला ही लई लेबा। अब भाई बसोंगे पूरा मौज होई, पत्तल लगाव एजा भोज होई, सब टेढ़ मेढ़ अब सोज होई, हमनी से भिड़ब बेटा खोज होई। छपरा से चंपारण गाना पूरा आग लगा के आ गईल, एगो लइका आके पूरा दिल लगा के भोजपुरी में रैप सुना गईल। क ख ग आज सिखा दी तरह घ अंग और च छ ज, ज़्यादा उछलोगे बेटा तो चल जाओगे खाई में, हम तान के कट्टा सीधा सीने पे मार देते हैं ठाए से। स्पॉन्सर का मार्केट बहुत ख़राब है। हमारे से जो सीनियर ग्रुप थे उन्होंने कभी लोगों को समझाया नहीं कि स्पॉन्सर होता क्या है।
हम्म।
जो भोजपुरी के वल्गर सॉन्ग्स आते हैं उनको खर्च, उनमें हमको नहीं लगता कि ज़्यादा खर्च लगता है, वो मेरा अपना अर्निंग से हम बना सकते हैं उतना। दो तीन वीडियो निकाल दें, अगर हम ट्यूशन जो पढ़ा रहे हैं उससे अगर हम खर्चा, तो दो तीन वीडियो निकल जाएगा भोजपुरी का वो जो गाना बन रहा है पूरा, भले उस पर दो मिलियन व्यू आ जाए, उससे बहुत पैसा कमा, लेकिन हम जब ढंग का कुछ करने जा रहे हैं तो ऑडियंस साथ दे रहा है ढंग से, और ना ही यहाँ का market.
हम्म। हम्म। हम्म।
I am in a phase of life जहाँ सब करूँ नेगलेक्ट, मैं घूमूं बिना sir like a ghost who is necklace. Breakless I am riding my cycle cause I don't have bike that's why I am careless. I don't know what they mean by the scene bro, I just know they don't even know the scene bro. ये साले सूत के नाचे जो बजे बीन ब्रो, ये कॉलेज में पढ़े मैं उसी कॉलेज का हूँ डीन ब्रो। बैठ हमारे साथ आके भोजपुरी सीख, ड्रिल करे सब हम छेद देने बीट, बीट से हसल बीट पर कतल, बीट पर चढ़ल बावे लइका ढीठ, छीट करे पूरा अपना ही मन के।
जब भी अपन ये बात करते हैं कि भोजपुरी ग्रो क्यों नहीं हो रहा है, जब भी अपन ये बात करते हैं कि भोजपुरी के लोगों को कोई पैसा कम क्यों देता है, और जब भी अपन ये बात करते हैं कि भोजपुरी के जो लड़के लड़कियां हैं जो ठीक ठाक काम कर रहे हैं उनको लोग क्यों नहीं देख रहे हैं, तो इसका जवाब मिला जुला कर कुछ भी मिलता नहीं है। हम इसी कंक्लूजन पर पहुंचते हैं कि ऑडियंस तक हम पहुंच नहीं पाए, या फिर ये कह दिया जाता है कि लोग तो गंदा गाना ही सुनता है इसीलिए सब कुछ हो रहा है। हालांकि एक सच ये भी है कि डिजिटल मीडिया ने बहुत सारे लड़के और लड़कियों को स्पेस दिया है। वो स्पेस जो अगर सबको मिल जाए तो वाकई में कोई भी भाषा ग्रो हो सकता है। लेकिन हम यहाँ बात करने बैठे हैं भोजपुरी के बारे में, उन लड़के और लड़कियों के बारे में जो इस भाषा के लिए अच्छा काम कर रहे हैं, उन लड़के और लड़कियों के बारे में जिसको इस भाषा ने, इस डिजिटल एरा ने एक नई पहचान दी। बाकी मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं। मेरे बगल में सुजांत बैठे हैं। सुजांत भोजपुरी में रैप करते हैं, भोजपुरी, अंग्रेजी, हिंदी सबको फ्यूज करके रैप करते हैं। उतना हमको टेक्निकल भाषा समझ में आता नहीं है, लेकिन अपन इनसे बात करेंगे, कुछ इनका रैप सुनेंगे और उसके बाद ये समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर दिक्कत आ कहाँ रही है। पहले आपका बेस्ट रैप हम चाहेंगे कि आप बताइए।
मेरा बेस्ट एक है कि बैठ हमारे साथ आके भोजपुरी सीख, ड्रिल करे सब हम छेद देनी बीट, बीट से हसल बीट पर कतल, बीट पर चढ़ल बावे लइका ढीठ, छीट करे पूरा अपना ही मन के, प्यार मांगे दुनिया से लोभ नहीं के धन के, हम काम करी जम के, हम काम करी जम के, हम नाम करी इतना कि दुनिया में चमके, और अभी ये से नाम पूरा जिला ही लई लेबा। अब भाई बसोंगे पूरा मौज होई, पत्तल लगाव एजा भोज होई, सब टेढ़ मेढ़ अब सोज होई, हमनी से भिड़ब बेटा खोज होई। छपरा से चंपारण गाना पूरा आग लगा के आ गईल, एगो लइका आके पूरा दिल लगा के भोजपुरी में रैप सुना गईल। क ख ग आज सिखा दी तरह घ अंग और च छ ज, ज़्यादा उछलोगे बेटा तो चल जाओगे खाई में, हम तान के कट्टा सीधा सीने पे मार देते हैं ठाए से।
अच्छा, एगो इंग्लिश हिंदी भोजपुरी मिला जो बोल रहे थे आप, वो सुनना चाहेंगे।
ये हिंदी इंग्लिश मिक्स करके ही था, लेकिन इसका भोजपुरी पार्ट सुनाए थे।
हाँ।
लाइक स्टार्ट होता है कि I am in a phase of life जहाँ सब करूँ नेगलेक्ट, मैं घूमूं बिना sir like a ghost who is necklace.
हम्म।
Breakless I am riding my cycle cause I don't have bike that's why I am careless. I don't know what they mean by the scene bro, I just know they don't even know the scene bro. ये साले सूत के नाचे जो बजे बीन ब्रो, ये कॉलेज में पढ़े मैं उसी कॉलेज का हूँ डीन ब्रो। बैठ हमारे साथ आके भोजपुरी सीख, ड्रिल करे सब हम छेद देने बीट, बीट से हसल बीट पर कतल, बीट पर चढ़ल बावे लइका ढीठ, छीट करे पूरा अपना ही मन के, प्यार मांगे दुनिया से लोभ नहीं के धन के, हम काम करी जम के, हम काम करी ढंग के, हम नाम करी इतना कि दुनिया में चमके।
सुजांत, कहाँ के हैं आप और रैप कब से करना शुरू किए, अब तक कितना रैप कर चुके हैं?
मेरा घर जोगबनी है और मेरा जैसे हम बताएँ कि मेरा बेस छपरा से है और बहुत सारे रैप बना चुके हैं, Bihar rap cypher, Bihar rap cypher two, boom boom गाना बजे, ठीक है, और देसी ड्रिल, बिहार ड्रिल, सारे में भोजपुरी ही है।
हम्म। हम्म हम्म।
एक गाना हम लोगों का कमाई, जो मतलब हम कोशिश किए हैं जीवन बताने का कि उसका भी स्टार्टिंग ऐसे होता है कि बिना बीज बोले एजा सबके फसल चाही, बिन मेहनत एजा सबके फल चाही, बढ़िया कल चाही, देह में बल चाही, बिन कोशिश एजा कुछ न मिल पाई, तेल बिना दिया कैसे जल पाई, रेल चक्का बिन कैसे चल पाई, मायने बा कुछ जिंदगी के, ई जिंदगी में कुछ करत भाई, अच्छा करबे त अच्छा पैबे, इहे कर्मा के दस्तूर ह, यहाँ करके गलती के उ भाग जाई, ई भरम तू आपन तूर द, जे मिली उ तहर करम से मिली, जे ना मिली उ तहर करनी के ही भरनी ह, यहाँ मोह माया तत्काल जिए के असली मकसद मरनी ह।
हम्म कहाँ अपलोड हुआ था ये कौन से चैनल पे?
ये गाना है डी चीफ के साथ, एक और Bhojpuri Rapper है, बहुत मतलब उनका भी विजन बहुत क्लियर है चीज़ों को लेके।
हाँ। हम्म
तो वो आइडिया लेकर आए थे कि एक गाना है कि जौन करब कमाई उहे आगा आगा आई।
हाँ। लिखा किसने? उन्होंने लिखा था?
वो ये हुक लिखे थे और उनका पार्ट वो लिखे, फिर हमको मेरा पार्ट लिखने के लिए दिया गया।
अच्छा हुक लाइन लिखे थे। ठीक है।
लाइक रैपिंग में यही होता है, हम लोग जैसे अगर जो भी सुन रहे हैं, ठीक है, रैप में होता क्या है ना कि आपको खुद लिखना पड़ता है उस चीज़ को, तब आप गाओ उसे, ठीक है, उसको डिलीवर करो और कितने अच्छे से डिलीवर कर लेते हो अपने लिखे हुए आइडिया को, वो मैटर कर जाता है।
हम्म। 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 करेक्ट।
तो उनके चैनल पे आया था, उनका कहना था कि उनको बनाना है ये गाना, तो हम अपना पार्ट लिख कर दिए थे, तो वो मेरा पार्ट यही था।
तो आप अपना पार्ट लिखे और गाए कहाँ अपलोड हुआ था?
डी चीफ, हाँ, एक चैनल है, ज़्यादा नहीं, हमको लगता है तीन हज़ार गया होगा।
एक चैनल है। कितना व्यू गया था उस पर बस तीन हज़ार।
यही उम्मीद किया जा सकता है यहाँ के लोगों से, कुछ अच्छा दो ना। मेरा एक गाना है बूम बूम गाना बजे, उसका क्या है, उस पर एकाएक बहुत रीच चला गया था, जबकि उस गाने में हमको नहीं लगता कि इतना डीप कोई बात हुआ था।
हाँ। हाँ। हम्म
अगर आप हमेशा से देखते आइए, जो क्रिंज चीज़ें होती है ना, क्रिंज हम अपने बूम बूम को नहीं बोल रहे हैं, लेकिन उसको सुनाएंगे तो वो थोड़ा फनी, मतलब ऐसा है ना कि मज़ा आने वाला गाना है कि हाँ, बूम बूम गाना बजे, बूम बूम गाना बजे, बूम बूम गाना बजे, बजे देना बजे देना, इस तरह का।
हम्म, हाँ हाँ। जल्दी कैच कर लेना लोग ना। हम्म।
लेकिन जब हम कमाई निकाले ना तो लोगों का रिस्पॉन्स बड़ा डाउन था कि क्या कर रहा है भाई ऐसा वाला, जबकि इतना डीप बात हमको नहीं लगता कि हम कभी फिर दोबारा कर पाएंगे।
तो मतलब दिक्कत क्या है? अगर हम भोजपुरी का बात करते हैं तो कहते हैं कि अच्छा काम नहीं हो रहा है। जो अच्छा काम कर रहा है उसको लोग सुन नहीं रहा है कोई।
बहुत दिक्कत यही है कि अच्छा काम जहाँ हो रहा है उसको लोग इग्नोर कर दे रहे हैं, इग्नोर कर दे रहे हैं इन the sense है का हो कि ठीक है, सबको चाहिए एंटरटेनमेंट, लेकिन एंटरटेनमेंट का असली मतलब कोई समझता नहीं है कि एंटरटेनमेंट बस नाच लेना नहीं होता है।
हम्म।
आपको कुछ सुन के ना ऐसा लगना चाहिए कि आप कुछ समझ गए, उसको कहते हैं एंटरटेनमेंट। लाइक अगर आप राइटर हैं या कोई राइटर लिखता है तो वो क्या करता है कि वो पहले समझता है उस चीज़ को तब लिखता है। तो आप जब पढ़ोगे उस चीज़ को तो आपको भी समझ आ जाएगा।
यहाँ पे क्या चल रहा है भोजपुरी में कि बस धिक चिक धिक चिक धिक चिक धिक चिक गाना बजा और लोग नाच लिए, बहुत अच्छा गाना बनैले रहे।
हम्म। थोड़ा बहुत साया चोली ब्लाउज भी चल जाता है।
वो तो यूनिवर्सल है पूरा भोजपुरी में, अभी सदाबहार है।
सदाबहार है वो।
अब इसीलिए गाना हम लोग का आया गमछा वाला स्वैग में।
हम्म गाइए ना।
<clears throat> लाइन ऐसा है कि बिहार वाला माटी से हम शेर हाँक दी लाठी से, ना मानी एमे लाज कोनो खाई खाना हाथी से, हम हई मन मौजी खीस जे बढ़ई ले सलाई लेके फूंक दी जमाना एक एक काठी से। भाई बैठ संगे सतुआ पियाएम, पहले बैठे खातिर तोरा हम खटिया बिछाएम, और घरे वरे सब ठीक बावे नु, कोनो दिक्कत बा त कहिए, मुँह ना लोकाएम, चल खाना खा ले बातचीत तक कइल जाई आराम से, हौ देख खाजा गिरल गाछी से धराम से, जाता रे काम से हई गमछा ले जाए भाई, ओढ़ लिए ना त जर जइबे तू घाम से, लेके एगो सेल्फी डाल दे सटोरी पर, लिख दे तू प्राउडली जाके हैशटैग में, गमछा वाला स्वैग में, गमछा वाला स्वैग में, निकली लेके थार और पैसा भरल बैग में, चेहरा पर स्माइल, ताव मारी मूछ पर, बोली बड़ा प्यार से बिहारी वाला स्लैंग में, गमछा वाला स्वैग में, गमछा वाला स्वैग में, हम पावर रखी देह में और पैसा भरल बैग में।
गजब। ये सब गाना अपलोड करते हैं, खुद ही बनाते हैं, सब कुछ खुद करते हैं।
हाँ, खुद ही बनाना है, खुद ही अपलोड करना है, उसको खुद ही पूरा स्पॉन्सर जो खर्चा जा रहा है वो सब अपने करना है हम लोगों को।
अच्छा ये इस पे रुक जाइए। स्पॉन्सर के लिए कहीं जाते होंगे, बोलते होंगे भाई स्पॉन्सर दो, तो नहीं मिलता है तो क्यों नहीं मिलता है, या फिर जवाब आता है तो क्या आता है?
स्पॉन्सर जब तक इंडिविजुअल के पास जा रहे हैं तो इंडिविजुअल लाइक किसी भैया जान पहचान के पास, तो वो थोड़ा मोड़ा हेल्प हो जाता है।
हम्म वो हेल्प कर दिए, करेक्ट, हाँ।
लेकिन जब हम कॉर्पोरेट वर्ल्ड की तरफ भागते हैं ना कि मार्केट के ओर भागते हैं, जहाँ से स्पॉन्सर, तो पटना का मार्केट या बिहार का मार्केट हम डायरेक्ट क्लेम कर सकते हैं कि उनको लगता है स्पॉन्सरशिप का मतलब कोई इवेंट करा रहे हैं क्या,
करेक्ट, हाँ। हाँ।
<laughs> कोई इवेंट करा रहे हैं क्या, कितना लोग आएगा। तो हम बोल रहे हैं कि भाई हम आपको डिजिटली पूरा प्रमोशन देने का कोशिश करेंगे, आप जो पैसा देंगे उसमें से हम एक सर्टेन अमाउंट हटाकर अपने प्रो-, प्रमोशन पे खर्चा करेंगे। मेरा प्रमोशन मतलब आपके ब्रांड का प्रमोशन, आपका चाहे जो भी ब्रांड हो। लेकिन उनका क्या है कि ए, ऐसे नहीं, कोनो इवेंट करा लीजिए हम कर देंगे। <laughs> तो क्या करेंगे हम लोग। स्पॉन्सर का मार्केट बहुत ख़राब है। हमारे से जो सीनियर ग्रुप थे उन्होंने कभी लोगों को समझाया नहीं कि स्पॉन्सर होता क्या है।
हम्म।
जो भोजपुरी के वल्गर सॉन्ग्स आते हैं उनको खर्च, उनमें हमको नहीं लगता कि ज़्यादा खर्च लगता है, वो मेरा अपना अर्निंग से हम बना सकते हैं उतना। दो तीन वीडियो निकाल दें, अगर हम ट्यूशन जो पढ़ा रहे हैं उससे अगर हम खर्चा, तो दो तीन वीडियो निकल जाएगा भोजपुरी का वो जो गाना बन रहा है पूरा, भले उस पर दो मिलियन व्यू आ जाए, उससे बहुत पैसा कमा, लेकिन हम जब ढंग का कुछ करने जा रहे हैं तो ना ऑडियंस साथ दे रहा है ढंग से और ना ही यहाँ का मार्केट।
हम्म। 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 तो ऑडियंस क्यों नहीं साथ दे रहे? आप अच्छा गा रहे हैं सुशांत, तो समझाइए ना कि, कि ऑडियंस पास आप क्यों नहीं पहुंच पा रहे हैं, या ऑडियंस आपके गहराई को क्यों नहीं महसूस कर पा रहा है?
क्या है ना कि अभी हम उस समुद्र में बस थोड़ा सा कुछ ना जिसको कहेंगे जलकुंभी कहते हैं शायद, थोड़ा मोड़ा पत्ता होता है।
हम्म। हम्म
अभी जैसे थोड़ा सा और बढ़ेंगे ना तब लोगों को दिखने लग जाएगा। अभी मेरा दस सॉन्ग है, ठीक है, और दसों सॉन्ग पे ऐसा है कि किसी पे मार्केटिंग नहीं गया है। अगर हम मेरे किसी सॉन्ग पे डेढ़ लाख व्यू है, दो लाख व्यू है, ऐसा फेसबुक पे मिलियंस में गए हैं, तो किसी पे मार्केटिंग नहीं, दस रुपया भी खर्चा नहीं हुआ है। सब वो सपोर्ट के कारण है जो अपने लोगों ने सपोर्ट किया है, जिनको समझ आया कि हाँ इस चीज़ को प्रमोट करना चाहिए।
हम्म
लेकिन उसके बिहाइंड जो बहुत सारे लोग हैं ना, उसको इग्नोर मार देते हैं। वो सामने से इग्नोर मार देते हैं कि भाई नहीं सुनेंगे।
हम्म
तो भाई नहीं सुनिएगा तो आपको जो कल्चर मिला है, आपका जो रिप्रेजेंटेशन हो रहा है मार्केट में या पूरे देश दुनिया में, आप उसको झेलिए।
हम्म आखिरी सवाल, अब तक कितना दस बारह गा चुके हैं रैप?
जी।
पटना छोड़ चुके हैं आपने बताया।
हाँ, हम गाज़ियाबाद शिफ्ट हो चुके हैं।
क्यों?
यही रीज़न है, यहाँ का मार्केट गाज़ियाबाद में हमको इंटर्नशिप मिल रहा है, वहाँ करने के लिए तरह तरह की चीज़ें मिल रही हैं। वहाँ पे जो लोग हैं, अगर मेरे पास राजधानी है, देश का राजधानी, अभी हम बिहार के राजधानी में है ना, तो चीज़ें सीमित हो गई हैं।
हम्म।
और जब मेरे पास पूरा देश का राजधानी है तो वहाँ का कल्चर इस सब चीज़ को जान रहा है। अगर हम थोड़ा सा भी अप्रोच कर लेते हैं ना, हमको लगता है कि हम यहाँ से तो बेहतर यहीं के लिए करेंगे, लेकिन यहाँ रह के जितना नहीं कर पा रहे ना, उससे ज़्यादा अच्छा कर पाएंगे वहाँ।
करेंगे भोजपुरी के लिए?
बिल्कुल करेंगे। तो भोजपुरी से कोई हमको थोड़ी दिक्कत है, हमको दिक्कत है बस वो थोड़ा सा मेंटालिटी से यहाँ के लोगों का, जो समझ नहीं पा रहे हैं कि हम लोग क्या करना चाह रहे हैं। सिर्फ हम नहीं, मेरे जैसे बहुत सारे आर्टिस्ट हैं जो अच्छा करना चाह रहे हैं, लेकिन सपोर्ट नहीं मिल रहा उनको।
चलिए अभी एक लास्ट कुछ अच्छा सुना दीजिए भोजपुरी में ताकि मज़ा आ जाए।
खून से बिहारी गाना हम लोगों का, उसमें लाइन है, दाल भात बा पसंद लिट्टी चोखा से बा प्यार, तू तो कहे संडे मंडे हम कहीं एतवार, हार ना पसंद जीत भरल हमर खून में, हम खून से बिहारी बहे सांस में बिहार, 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 देले गाड़ी हमनी के देम बीस से उतार।
हाँ। चलिए ये सुजान थे। बाकी हमारी कोशिश रहेगी कि Jhamajham Bhojpuri पे आपको उन लोगों से मिलाएं जो लोग अपनी भाषा के लिए बेहतर काम कर रहे हैं और उन ऑडियंस तक भी यह बात पहुंचे जिनको लगता है कि बेहतर काम क्यों नहीं हो रहा है, लेकिन असलियत ये है कि आप शायद बेहतर देखना नहीं चाहते हैं। आप किसी ऐसे ही एक्टर या एक्ट्रेस को देखना चाहते हैं जो छोटा कपड़ा पहनकर कुछ वल्गर सा बोल रहा हो, कुछ वल्गर सा गा रहा हो या कुछ कोई वल्गर सा हरकत कर रहा हो। जल्दी मिलेंगे ऐसे ही किसी कलाकार के साथ, तब तक आप हमसे जुड़े रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।